इंक्लूड करते हैं मैं फाइल को पहले सेव करूँ यह हमारी लूप स्टेट्मेंट है और लूप है वन जिसमें हम लोग बात करेंगे फार की सो इंक्लूड करें हैश साइन के साथ इंक्लूड डिरेक्टिव हमने लगाया आयो स्ट्रीम .h और यूजिंग नेमस्पेस एड़ करते है std standard नेमस्पेस हम लोग यूज कर रहे है अब हमारा main method शुरू हुआ जो के int type होगा और सबसे पहले करते है return 0 ताकि हमारी बुनियादी requirements पूरी हो अब हम लोग far loop लगाने लगते है far far का ये फाइदा है कि यहीं पर ही इसका declaration हो सकता है int i और i is less than यहीं पर declaration है और यहीं पर initialization है i is equal to 1 i is less than r equal to 10 और i plus plus यह हमारे पास इसका loop आगया और इदर हम लोग जो काम करना चाहते हैं वो हमने लिख दिया c out hello world यह हमने यहां पर लिख दिया हर दफ़ा hello world लिखने के बाद नई लाइन यह शुरुक करें slash n लगा दे या फिर आप यहां पर end l लिख दे यह दोनों आपके पास options मौजूद हैं यह क्या करेगा यह एक दफ़ा दो दफ़ा तीन दफ़ा चार दफ़ा दस दफ़ा c out को यहां में hello world को इसको मैंने save किया है save करने के बाद मैं इसको run करने लिखा हूं यह मैंने compile and run किया है और आपके पास अभी result आने वाला है यह result आ गया किती दफ़ा इसमें print किया है साथ हम लोग उसको भी print करते हैं हम कहते हैं साथ i को भी print करें तो मैंने यहां पर यह i लिख दिया और इदर इसको कहा कि i लिखने के बाद एक tab का फासला दे और उसके बाद hello world लिखे सेव किया और दुबारा से हम लोग इसको रन करते हैं compile and run और आपके पास जो result आ रहा है वो यह है शुरू पे आपके पास इनकी iterations लिखी हुई है और आगे उसके values लिखी हुई है जी for loop में आपको कोई confusion यही सारे का सारा काम हम लोग do while में करते हैं so int करते है main शुरू return करें 0 और इदर हम लोग अब हमें declaration देनी पड़ेगी इदर int i is equal to 1 जैसे के हमने यहाँ पर दी थी यह वाली int i is equal to 1 for loop के body के अंदर ही और फिर हमें यहाँ पर while loop हमें शुरू करना है while expression है हमारा के i की value should be less than or equal to 10 और यह हमार पस while की body शुरू हो गई यहाँ पर हमने लिखा cout cout पहले i को print करें फिर एक tab का फासला हो जैसे के उपर हमने लिखा है और फिर hello world लिखते है लें जी sign of exclamation और initial value को 10 तक लेकर जाना है तो increment देना जो है वो जरूरी है यह increment हमने दे दिया अब इसको इसमें end नहीं लिखना end या वगएरा जो slash लगावन है बिलकुल बिलकुल हम लोग लेक्व सकते हैं लेकिन इसको मैं slash n से लेके जा रहा हूँ, slash n जो वो carriage return है वही काम करेगी जो endline करती है, लेजी, यह हमार पास वही काम है, mobile के साथ, लेकिन फरत के हैं, सिर्फ syntax का फरेक है, same काम करेगा, यह हमार पास एक एक step हमारा हो गया, अब मैं इसको थोड़ा से complicate करता हूँ, कम्प्लिकेशन के लिए, मैं यह code को किया, comment किया, और हम लोग इन expressions को यह जो हमने initial value और end value दिये, इसको control भी कर सकते हैं, तो इसको dynamic भी कर सकते हैं, तो इसके लिए मिसाल जो अमूमन सबसे आसान हम लोग discuss करते होते हैं, वो है, मुझे body मैं शुरू करूँ पहले main, जो मिसाल है हमारे पास वो है table ड्रॉ करने की, तो हम लोग यहां पर table एक बनाते हैं, table अमान पर किस तर्तीब से होगा, table लिखा जाता है, see out, पहले वो letter जिसका table हमने बनाना है, पहले वो number आ जाएगा, फिर multiplication का निशान होगा, फिर उसके बाद हम लोग print करेंगे, one के साथ इसको multiply हम लोग कर रहे हैं, और one के साथ multi करन लिखना है, ठीक हो क्या, अब जरा देखते हैं कि कैसे लिखेंगे, मैं इसको far के साथ फिलाल करने लगा हूँ, far, let's say हम लोग यह दो का table एक से लेकर दस तक लिखने लगे हैं, तो एक से शुरू करना है, तो int i which is equal to one, int i is equal to one, और करना क्या है, दस तक जाएगा, i is less than or equal to 10, और one से 10 तक पहुंचने के लिए increment देना पड़ेगा, i plus plus, उसके बाद हमारे पास यह loop की body शुरू हो गई, और इस body के अंदर हमने अपना सारा code लिखना है, किस तरतीब से, इस तरतीब से, लेजी, यह हमारा code आ गया, सबसे पहले two लिखा जाएगा, two के बाद आपके प यह हमारा equal sign है, equal sign के बाद फिर यहां पर हमें, यह close किया, और इदर हमें चाहिए, अपने table को, जो generated value है, i की, उसके साथ multiply करके हमने लिखते रहें, और लिखने के बाद, हम लोग फिर से, इसमें add करते हैं, slash n add कर लें, यह end l कर लें, end l, यह हमने save किया, अब इसको compile and run करते हैं, यह देखें, आपके पास table बन गया, चिरफ एक line लिखिया हमने, अगर आप चाहें कि यह आपके पास एक से लेके, एक हजार तक का table बनाए, तो यहां पर आप एक हजार लिख दें, अच्छा जी, यह हो गया, अब इसको है, बजाए इसके कि इसको constant value यूज करें, हम लोग इसको भी dynamic लेते हैं, हम कहते हैं, जी, int t, which is equal to 2, और यहां पर हमने, बजाए 2 लिखने के, इधर हमने add कर लिया, हमारा t, जो के variable है, t table, और इसके बाद हम लोग कहते हैं, जी, start value, कहां से शुरू करनी है, शुरू करें, बजाए 1 से, तो यह 1 से शुरू कर रहा है, तो i को हम लोग बजाए 1 के शुरू करने के start के equal कर देंगे, और उसके बाद end जो है, end कहां पर करना है, यह सारे integers हैं, यह TA और in TA, क्योंकि यह already, इनका declaration जो है, वो भी ज़रूरी है, end करें, 10 पर, तो यहां पर हम लोग इसको 10 क की बजाए, end कहां देते हैं, कि end तक जाएगा, i start से शुरू करेगा, और end तक जाएगा, और increment देगा, यह, ठीक हो गया, अब, अब ज़रा दुबारा इसको run करते हैं, मैंने इसको compile and run किया, आपके पास code पे ज़रा सा फरक भी नहीं पड़ेगा, यह गलत हो गया था, यह म compile हुआ, run हुआ, same उसी तरह से, लेकिन advantage है, मैं क्या मिला इस काम से, advantage यह मिला है, कि अगर मैं यहां पर t को 2 की बजाए 6 कर देता हूँ, तो आप दुबारा से run करते हैं, तो आपके पास 6 का टिक अला गया, अगर मैं start को यहां पर 1 की बजाए 5 कर देता हूँ, और end को मैं यहां पर 10 की बजाए 15 कर देता हूँ, तो आपके पास result जो है, वो उसके हिसाब से हो जाएगा, यह आपके पास चीज़ें dynamic हो गई है, 5 से शुरू कर रहा है, 15 तक जा रहा है, मैं इसको और बहतर करता हूँ, मैं कहता हूँ जी, कि यह बजाए इसके, कि यह values इस तरह से हम हम लोग design time पे ले, हम लोग runtime पे values इसको देते हैं, तो कहते हैं जी, c in, c out पहले करते हैं, c out, enter table number, यहां पे table number हम लोग लिखेंगे, और c in करेंगे इसको, c in करेंगे table number t में जाएगा, उसके बाद हम ने, इसकी starting value रहे हैं, बलके starting value रहने दे, इसकी सिरफ declaration हमें चाहिए, initialization अब नहीं चाहिए, अब मैंने इसको compile रहने दुबारा किया, अब देखेगा क्या होता, enter table number, हमें यहां पर 45 का table चाहिए, enter किया देखे, 45 का number 5 से 15 अना शुरू हो गया, जैसे हमने table को अपनी मर्जी से लिखा है, वैसे हम लोग start और end को अपनी मर्जी से दे सकते हैं, so start और end को अपनी मर्जी से कैसे लेके जाना है, यही काम जो अबने अभी यह किया है, इसको दुबारा से perform करते है, table number की बज़ाए, table start value, start from कहां पर करना है, start की value start में जाएगी, और इसी तरह हम लोग end की value को टूंडेंगे, ending value और इसको हम लोग end में भेजेंगे, बस इतना सा करना है, अब हम लोग यह जो पहले तीन लाइने हैं, यह basically आपकी declaration of variables है, यह जो लाइने हैं तीन, यह basically आपकी initialization of values है, यह हम लोग dynamically कर रहे हैं, run time पे कर रहे हैं, values initialize, और यहाँ नीचे असल में हमार यह statement है, जो काम कर रहे हैं, अब यही सारा काम मैं while के साथ करने लगाँ, यही सारा कुछ होगा, लेकिन loop हमारा while का होगा, so while, जो i हमने उसके अंदर declare किया था, वो हमें पहले initialize करना पड़ेगा, i is equal to start, यह start से शुरू करेगा, और while है हमारे पास, while के जी, के यह i चोटा होगा या बराबर होगा, end के, वही काम जो हमने पहले लिखा, कोई मुखलिफ चीज नहीं है हमारे पास, same वही चीज़ है, यह मैंने statement रहे हैं, इसको copy किया, और यह while की body में रख दिया, सिर्फ एक चीज़ का इजाफा मैं यहां पर करना पड़ेग वही है कि हमें इधर increment देना पड़ेगा i को, बस, यह इजाफा है, same आपका loop है, बिलकुल उसी तरह से run करेगा, जैसे कि अभी हमने far को run किया है, हम कहते हैं, जी 7 का table है, और यह 16 से शुरू करें, और 21 तक लिखें, यह 7 का table, 16 से शुरू हुआ और 21 तक लिखें, तीसरी ब non iterations का मतलब यह है, कि हमें पता है, कि हम लोग ने हमेशा end तक जाना है, और end जब value एंटर करेंगे, तो वो तो पता है कि 21 तक जा रहे हैं, 22 तक जा रहे हैं, जो भी value लिखेंगी वो आपकी last value होगी, इस सूरत में आपके पास non iterations है, यह दोनों सूर्तों में,